असलेम आलाईकुम वरह्मत लौही वर्मतुम। देहें मैं आपसे कजवीद के मुपालिक कुछ सवाल बना चाहती हूँ अगर आप मुणासिप समझे तो। जी बिल्कुल। कजवीद कीसे कहते है? कुरान करीब के हर्वाज को उसके मखरज और शिवत के साथ अदा केने को कज़ीद कहते हैं मखरज किसे कहते हैं? जिस दगा से हर्व की आवाज भी करती है उसा मखरज कहते हैं माशालू अब हुर्फ मद्दा और गुन्ना के हर्फ बताओ इसे किस तरह परेंगे? जिस दगा से जगा परेंगे उसे लख और गुन्ना के हर्फ दोगे उसे इसे इसा राज दोगे? अब हुर्फ मखरज कर दोगे उसे इसा बताओ इसे किस तरह परेंगे? पूरू के मद्दा तेन हैं, अलिफ मद्दा, वाह मद्दा या मद्दा, इसे इस तरह पढ़ेंगे बापूं दे इन ते लोगों एक अज़ के बराबर फिज़ कर पढ़ेंगे खुर्ना के हल्स दो है, नोन मुशदर बे मुशदर, इसे इस तरह अज़ा करेंगे बाशालो, एक और सवाल, बीट साथित के बाद अगर हलसे बाद और बूट साथित के बाद अगर हलसे बाद आए तो पॉच्छा काईता होगा बीट साथित के बाद अगर हलसे बाद आए तो इस्वा होगा और बीट साथित के बाद हलसे बाद आए तो इस्वा होगा एक और समाल , तक अधुन सावीर के अधुस अधुन सावी के नहीं कि नहीं बाहिए नहीं बहुत सही होगा excel, मिल्सक्राइन कोई हरफ आए तो वह starts tom. वां यानि वां में को ते गूना प्रक्र नहीं पड़ेंगे वां इस तरह करेंगे अजिए पर्दाबन अलीम कुफवन आखादू अब जहरे यह बता हो कि हुरूफ को अगर उसके मखरीच से अदाना किया गया तो क्या ख़रां भी लाजिमाएगी अगर हुरुफ को उनके मुखर्च से अदाना किया बया तो उसका माना और मत्त बदल जाता है जैसे कलगुन वाफ से उसका माना दिरुत होता है और अगर कोई उसे कलगुन काफ से पड़े तो उसका माना कुट्य के होता है लियादा इस सुरत में परने वाला बज़े सवाब के हुना के मुस्तहीख होगा इसलिए कोई मुस्लमानों और आरतों तुरान शरीक सही परना आ जाने उसके फिकर और कोशिश करना ज़रूरी है माशाला आपसे मुझार करके बड़ा फाइदा हुआ आमें माशाला आपसे मुझार आपसे मुझार करें